चैसे गुर्देव कैसे हैं सभी मेरा ओडियो प्यार है आवाज आ रही है सभी सुन पा रहे है चलिए शुरू करते हैं कि अमें करी कर दो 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 कर ओमकार कर दो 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 झाल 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 हारी हो सार झाल सार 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 झाल सार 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 अगार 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 आगार कर दो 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 कर एकार टार चार झाल जडता है वो का चूगा कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो झाल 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 हंकार झाल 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 आल झाल आल झाल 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 आल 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 झाल झाल आल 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 आ आ आल आल आ आल आ Ben अचले 29 नंबर के लांग निकाले कि ये बहुती पास है माँ तक का है गले की रीज बढ़ाने के लिए जब दस्तलंकार है, 29 नमबर और जाने की रोट पैंवर फेस्तों conscious को बढ़ाने मिलों एकक में का पर ठाक में के लिए रचा ने काएए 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 निधा पढामा मापद और स्काल आहा is में अजये सागरे ममागरे सागरे ममागरे साधनी पापग निसानी पादमाँ पादनी धामः पगागाँ मादापगमरी घामः निसा लिए, निसानी पादमाँ निसा découvrir। हैं वह हंदाल हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हाँ हुआ हुआ है हाँ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ है है हुआ है हुआ है आप लोग के पास आउंगा तो 8-10 मिट और एक रिदम में सभी को अमगाते हैं ताकि यह डिविजन हो जाएगा हमारा और एक साथ सभी करियाज हो जाएगा तो आप लोग भी गाएंगे ताल एक ही ताल में करेंगे अभी केरवा ताल में अपने अलंकार किये हैं तो अभी वन फिफ्टी टेम पूप में अपन इसको कर रहा है अभी तीन ताल में किया अपने अभी केरवा में करेंगे ठीक है ताल के आवाज आ रही है 1,2,3,4,5,6,7,8 1,2,3,4,5,6,7,8 तो कहां से शुरू करेंगे बंदिश है शोटा क्या है 1,2,3,4,5,6,7,8 डगरे चलते छेरे शाम सकीरे डगरे चलते छेरे डगरे चलते छेरे शाम सकीरे मैं दोंगे गारे नीपाट आनारी मैं दोंगे गारे मैं दोंगे गारे नीपाट आनारी मैं दोंगे गारे डगरे चलते छेरे शाम सकीरे डगरे पनिया भरत मूरी गारे पूरी पनिया भरत मूरी नाहक मैं आमरोडी जक जोड़े नाहक डगरे चलते छेरे शाम सकीरे डगरे चलते छेरे शाम सकीरे डगरे काहे बनाएं तुने माट आनारी माट आनारी के पूतले धरती ये प्यारी प्यारी मुख्रे ये उजले धरती ये प्यारी प्यारी ये मुख्डे ये उझेले काहे बनाया तुने दुनिया का खेला जिसमे लगाया जवानी का मेला को चुकत माशा देके आरे तेरी खुदा आई काहे को दुनिया बनाई तुने काहे को दुनिया बनाई इमेर सासाथ गाते रहेगा कि आप लोग को पहले से याद है लिरिक्स वगेरा सब को सासाथ गाये फोलो करें एका लंतर देखते हैं वान टू त्री फॉर फार शिक्स इसरी कि आप बीच बीच में से सरगम भी करते रहे देखो 10-15 मिट में सब का रियास हो सकता है आपका जब आपके पास समय कम रहे और पुरा नवी रिविजन करना हो तो इस तरी के से कर सकते हैं ताल पले करके एक साथ इसमें बीच बीच में लंकार भी गा दिया फिर एक गिद गा दिया फिर दूसरा तिसरा ऐसे करके जब रुड़नी के पूरा पूरा गाए एक स्थाई अंतरा काफी है चलिए इसका एक अंतरा देखते हैं पांच, छे, साथ, एक मात्रा का जब ध्यान रखना है कास शुरू करना है तू भी तू तडपा होगा मन को बाना कर तू भी तू तडपा होगा मन को बाना कर तू आए प्यार के मन में चुपा कर तू आए प्यार के मन में चुपा कर वो इचरी कब वो भी आँखों में तेरी आशु भी चल के वो में पलकों से तेरी पुले क्या सुझी तुझको काहे को प्रीते जगाई काहे को दुनिया बनाए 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 इस तरीके से कर सकते प्रेक्टिस दोस्त लागी तो प्रेके निदम वोई है राम चरन सुखदाई राम चरन सुखदाई भज मन राम चरन सुखदाई भज मन राम चरन सुखदाई ठायू परसे राम चरन सुखदाई राम चरन सुखदाई अब इसमें भी कर सकते हो आप अलंकार या कोई तान ले सकते हो राम चरन सुखदाई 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 नीचे तक भी जा सकते हैं, मैं भी पंचब तक गया था, ऐसे सबी पल्टों को अलंकारों को आप विश्विश में गा सकते हैं, ताकि आपकी ताल पे भी ध्यान रहा है, आपका ताल पी पकड़ बने आपकी अलंकारों परियाज में चिन चरणान की चरणपादू का पादू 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 का चरण पादू का भरत रयो लबलाई चिन चरणन की चरण पादू का भरत रयो लबलाई जिन चरनन की जिन चरनन की चरन पाधू का भरत रहू लग लाई सोई चरन के बट घुईलीनों अगरिनाव चड़ाई भज मन राव चरनन सुखदाई भज मन राव और कौन कौन से कीत है हर देश में तू हर देश में तू तेरे नाम अनेक तुरे कई है हर देश में तू यह शायद मैंने करवाय नहीं आपको आप लोग कर सकते हैं ठीके इस गित को भी कर सकते हैं मैं भेज दूँगा इसका ट्रोला आप लोग को चली इसको गाते हैं यह साथ इस मात्रव यह शुरू होगा आपको यह जरू ध्यान रखना है कि कौन सा गित कौन सी मात्रव शुरू हो रहा है जोरूनी के सब भी पहली मात्रा से हो तो ये आपको पता होना चीए तब ये आप एक रिदम में एक ताल में गा सकते हो चलिए सेवन बेट से चुनू करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 हर देश में तू हर वेश में तू तेरे नाम अनेक तू एक रे तेरी रंग भूमी है ये विश्वधरां तेरी रंग भूमी है विश्वधरां हर खेल में मेल में तू एक तो है हर देश में तू हर वेश में तू तेरे नाम पनेक तुखे करें तेरे नाम सागर से उड़ा बागल बनके सागर से उड़ा बादल बनके बादल से तिरा जल भूकर के सागर से उड़ा बादल बनके बादल से फटा जल भूकर के फिर नहर बनी नदियां गहरी फिर नहर बनी नदियां गहरी तेरे भिनन प्रकार तुखे करें हर देश में तू हर देश में तू तेरे नाम पनेक तूखे करें हर देश में तू दो ने बोसा रही थे ओई कई ओरे हरियावन की ओई कई ओरे प्रभु आवन की आवन की मन भावन की ओई कई ओरे प्रभु आवन की आवन की मन भावन की ओई कि ओरे प्रभु आवन की मन भावन की ओरे प्रभु आप नावे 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 प्र पतिया ना भेजे आपनावे प्रभु पतिया ना भेजे आपनावे हरी पतिया ना भेजे पात करे लल चावण के आवण के मनभावण के कही ओरे गुरु आवण के मनभावण के कोई कही ओरे गुरु आवण के मेरा का भावे इस बजन में है यह दो नैनाव ये दो नैना ये दो ने ना कहा नहीं माने या बहेज से सावन की नतिया बहेज से सावन की मन वावन की वावन की मन वावन की वावन की वावन की वावन की कुछ का गीतिया दा रहा है भेरी का कुछा कुछा करी आपका कुछण करी साथ को भजे हरी को साथा हाँ जो भजे हरी को साथा जो भजे हरी को सब्सक्राइब सुई परमपदरभा जैसे ये जो गीते न ये बजनी ठेका में बहुत अच्छा लगेगा अलागि इसके साथ भिगा सकते हैं जो भजे हरी को सब्सक्राइब सुई परमपदरभा सुई परमपदरभा जो भजेगा सुई परमपदरभा जैसे दिये भी है और भी बहुत सा लगीते तुम मेरी राखो लाज हरी तुम मेरी राखो लाज हरी तुम जानत सब अंतरया मी करनी कच्छुना करी तुम मेरी राखो लाज हरी तुम मेरी राखो लाज हरी तुम मेरी राखो लाज हरी जोत से जोत जगाते चलो ते रेम की गंगा बहाते चलो ते म की गंगा बहाते चलो राह मिले जो दिर दुखी सब को गले से लगाते चरू सब को गले से लगाते चरू जोत से जोत जगाते चरू देम की गंगा बाते चरू एको भग प्यारा गी थे चेतावनी की थे सच धच के एकट की सहजादी आएगी सहजादी आएगी ना सो ना काम आएगा ना चांदी आएगी अच्छे की एक कर्म तुने पाया मनबतन तूने थे चेतावनी की थे चरू पाया आनवतन और पाप में डुबा हुआ है पापी तेरा मन ये पाप की दिया तेरी डूप जाएगी ना सो ना कम आएगा ना चान्दे आएगी फिल में कि दिवी है ये गल्या ये चोबारा यहाँ ना ना तो बारा अब हम तो मैं पहरे से कि दिया तेरी ये तो बारा ये नहीं कि दिया तेरी ये तो बारा ये डिएगी मिले सुर मेरा तो मुझा तो हो सुर बने हमारा सुर की नदिया हर दिसा से सुर की नदिया हर दिसा से पहते सागर में मिले बादलों का दूप लेकर घर से हलके हलके मिले सुर मेरा तो मारा मिले सुर मेरा तो मारा तो सुर बने हमार चलिए फाइनली जूबित अपना चल रहा है अभी उस तो लेखते हैं लागा चुनेरी में दाग चुप कैसी लागा चुनेरी में दाग चुप कैसी लागा जिन री मेना है कैसी लागा जिन री मेना है देखे इस E के लाइन में कितने सारे वरियेशन है इसे आपको लेना है जब वो simple-simple तरीके से हो जाए तक तुरा उसको advance बनाना है और खूब सुरत बनाना है और उसमें क्या कर सकते है यह हमें सब प्रया सोना चाहिए हमारा लागा चुनेरी में दागर छुपाउं कैसी लागा चुनेरी में रागर छुपाउं कैसी गर पीचाउं कैसी लागा चुनेरी मेरा पे चुपाऊं हो गई मेरी मूरी चुनेरी याँ पोड़ी चुनेरियां आजाके बाबु से नजर मिलाओं कैसे कर जाओं कैसे लागा चुनेर मिलाग चुपाओं हां भूल गई सब बचने विदा के हो गई मेरी ससुराल में आके भूल गई सब बचने विदा के खो गई मेरी ससुराल में आके आजाके बाबु से नजर मिलाओं कैसे गर जाओं कैसे लागा चुनेर मिलाग चुपाओं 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 मेल है माया जाल कोरी चुनेरिया आत्म मोरी मेल है माया जाल वो आंगन मुरे बाबुल का घर ये दुनिया ससुराल जाके बाब से नजर मिलाओं कैसे गर जाओं कैसे लागा चुनेरी में दाग चुपाओं कैसे लागा चुनेरी में दाग चुपाओं कैसे लागा चुनेरी में दाग चुपाओं कैसे लागा, चुनरी में लाग, लागा, चुनरी में लाग, चुनरी में लाग, छुपाओं, कैसे लागा, चुनरी में लाग कि किसी को कुछ पोचना है किसी का कोई प्रश्न है जी गुर्देव हाँ लगता जैशी गुर्देव अकार में तो बिससे बिल्कुल नहीं हो रहा कैसे क्या टेक्टिक युश देवन कौन से टेंपो में कला चली नहीं से कितना गंटा बेटते हैं आप रियाज में आदा गंटा सुबह एक गंटा शाम को बस देड़ घंटे की साफ से और कि क्या एकस्पेट करते हैं आप अपने आप से देड़ घंटे की साफ से तो आप बहुत अच्छा करते हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं देड़ घंटा जो आप समय देते हैं उसकी साफ से तो बहुत अच्छा कर रहे हैं आकार इतना जल्दी नहीं होगा समय लगेगा आकार में और regular करना पड़ेगा continue और एक निश्चित रिदम में करना पड़ेगा, फास्ट नहीं हो, मैं तो यहां बहुत फास्ट करवाता हूँ आपको, ठीके, लेकिन, जब आप खुद से करें, तो आपको अपनी गले की शमता की हिसाब से करना है, यह पहले भी बोला है कि आकार में आप लोग 100 तक ही करिए, भी 100 से उपर नही 190, 80, उसी उत्रे में करिए, जब तक धीरे-धीरे वो गले में नहीं बैठेगा ना, फास्ट कैसे होगा, कोई भी गाड़ी चलाना सीखता ना, पहले धीरे-धीरे, फ़र्स केर, सेकेंड केर, फिरे-धीरे फिरे फिर टॉप लगाता है, टॉप में पहुंचता है, ऐसे यह हाँ, गले का भी वेसा ही है, हम धीरे-धीरे-धीरे-धीरे उतना फास्ट चल पाते हैं, मुझे एक और प्राप्लम है मुझे, मेरा जो लेक्ट नोस्टिल है, बहुत जादा असा लगता है, ब्लॉक ही रहता है, उसके लिए क्या करना चाहिए, मतलब कुछ यहाना ब्लॉक प्राइनाम है, और कुछ टेकनिक भी है, सिंपल बताता हूं आपको जब भी अगर वैसे क्या होता है, नैच्रल ऐसा होना चाहिए, मतलब यदि आपके दोनों स्वर्प, मतलब सूर्य और चंद्र, हीडा पिंगला जो नाडियां है, 요सके लिए प्राण mająम है, प्राणायाम का अभियास आपको करना चाहिए, और एक सिंपल आपको बता देता हूं कि जब भी, जैसे आपको लेट चलाणा हो, राइट जैदा चलता है, लेप्ट नहीं चलता है लेप्ट ब्लोकेज रहता है तो आप राइट करवट लेड जाए कम से कम पांदस मिनित तो लेप्ट आपका चलने लग जाएगा वो यदि लेप्ट जादा चल रहा है राइट नहीं चल रहा है तो आप लेप्ट करवट लेड जाएं तो उसके आपोजिट वाले चल लाइडा मतलब जो स्वर चल रहा होता है और अपने को आपोजिट वाले चलाना होता है तो जो स्वर चल रहा है उस उस समय जो स्वर चल रहा है उसको बंद कर दीजिए जो स्वर चल रहा है उस समय यदि आपका हेड़ेक हो रहा है उस समय राइट स्वर चल रहा है या लेप चल रहा है जो भी चल रहा है उसको ब्लोक कर दीजिए उसको बिल्कुल बंद कर दीजिए पांच मिट बंद करके र तो यह बिल्कुल सिंपल टेक्निक है और भी बहुत साई टेक्निक है प्राणयाम में प्राणयाम आप शुरू करिए यहां वो विशे नहीं इसलिए मैं बताऊंगा नहीं आप प्राणयाम करिए किसी योगा टीचर के सानित्य में गुरू के सानित्य में कुछ एक-दो प्रा अच्छा राग भेरविक के जितने भी गीत हैं हाँ चुआन साब माई कौन करी अपना हमारी एक सब्मेशन थी से मुझे पता नहीं मतलब मुझे ऐसा लगा तो मैंने आप से खेर करूँ मतलब हम अच्छा आपने अभ्यास करा रहे है राग का भेरविका लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कहीं जो स्वर्ग्यान होना चाहिए जल्दी उसमें थोड़ा सा कहीं रुका ठहराव आ रहा है मतलब आप ही यॉर तब पेस जच आप ही पता सकते कौं सा रास्ता है वो सही रहेगा जिससे स्वर्ग्यान हमें हो तो शायद भर उसके बाद हमारे उग्या चलने लगे गला भी चलने लगे अभी स्वर्ग्यान उतना पगड में नहीं आ रहा है यह मेरा एक मतलUp feeling है जो मुझे लग रही है तो ईकलुक्स कभी गले पर जोरते रहे हैं कभी गार्णे पर जो जोरते रहें गजीविटेर में गुलय के दोर गयान जो घोना चाहित गाने ह dzi quicker का यौर्ग्यान आप अघ्धा से खोड़े सांट जाने के यौश πर गले तो ऐ करते हम तो जानते हैं कुछ आप यह समझ रहें कि इस तरीका सही है तो बिल्कुल ठीक है हम ऐसे ही करते रहेंगे आप यह समझते है कुछ फदलाव करके कि कि और तरीके से सिखाऊं तो वह अपना ही है ताकि थोड़ा सा स्वर्ग्यान होने लगे तो फिर हमारा उत्ता भी ब प्रेटन हम लोग करते हैं चेंज करकर के जितने भी हमने अभी तक किये हैं इन यह जब आप खुछ से जब करते हो गर पर प्रेक्टिस इससे कुछ ग्यान हुआ कि नौलेज बढ़ा कि नी बढ़ा आप लोगों का जरूर थोड़ा तो पढ़ाया था पहले से बढ़लब संगीत को समझना स्वरो को समझना उसमें बहुत सारी चीज़े माइने रखती है सबसे पहले तो यह कि जो हम रियास कर रहे हैं वो को उसकी दिशा सही है कि नहीं कौन सी दिशा में हम रियास कर रहे हैं और कितना कर रहे हैं कि स्वर ज्यान में बहुत सुक्षुष्णता और बहुत एकागर्दा की आवशकता होती है और नीमित्ता की आवशकता होती है और जितना आप समय दे रहें इतनी सवारी चीजे हैं संगीत में करने की आप कुछ सेलेक्टेट चीजे ही यह εदी उठाएंगे न कुछ सेलेक्टेट चीजों को56 अप समय देंगे और उनने को बार बार आप करेंगे तो भी आपका भला हो जाएगा, तो भी बेडा पार हो जाएगा, क्योंकि इतने सारी टेकनिक है, मैंने शुरू में भी कहा था कि हर व्यक्ति को कम से कम, सुबे शाम कम से कम दो घंटे प्रेक्टि जरूर करना चाहिए एक घंटा सुबे एक घंटा शाम को यह मिनिमम बता रहो मैं कम से कम बिलकुल कम से कम इससे कम तो बिलकुल नहीं चलेगा ही नहीं क्योंकि 15 मिट तो आपको सामी लग जाएगा और आवश्या के 15 मिट सा लगाना जरूरी है तब ही आपकी पिछ वहाँ पे सेट होगी आपकी स्केल चेंज नहीं होगी आपके गले में भड़ाव आएगा एक पिछ तयार होगी आपकी फिर वहाँ से आप जब गाना शुड़ू करोगे तो आप बेसूरे नहीं होगे आपकी पिछ गड़ बढ़ने होगी तो पंदरा मिट तो आपके सामी चले जाएंगे तो देड़ घंटा बचा आपके पास सुबे शाम 15-15 मिट साका अटा दीजिए तो देड़ घंटा बचा देड़ घंटा में कम से कम आपको आदा घंटा अलंकार ही करना है आदा घंटा परड़ एक कम से कम अलंकार आवश्यक के जरूरी है कितने लोग आदा घंटा रोज अलंकार करते हैं हाथ उठाईए सबसे पहले तो कितने लोग 15 मिट 15 मिट सुबे शाम आदा घंटा रोज साकर यास करते, वो लोग आद उठाई है, इमानदारी से हैं, आदा घंटा, 24 घंटे में से आदा घंटा साकर यास करते हैं, ये बहुत कम बता रहा हूं मैं, जैसे पहली क्लास के बच्चे होते हैं न, वो वाला पैटर्न है ये, अग कितने लोग आदा घ अभी कुछ लोग नहीं करते हैं बचे आपके पास में एक घंता उस एक घंते में जो स्वरग्यान वाले जो मैं तरीका पताए था सा सा से हर स्वर को हर स्वर की जगे को देख करके वो स्वर लगाना स्वर गयान का सबसे इसी और सबसे ज्यादा प्रचलित पैटर्ण है ये दूदना सह से धा को दूदना फिर सह से नीं फिर सह से सा ठार सबसे पकड़ के फिर अबरो करना है यह दो pattern सबसे easy और सबस क्योंकि ये नहीं होगा ना तो इसके आगे के हो ही नहीं सकते संभवी नहीं है जब तक हम एक से ले करके 9 तक नंबर जो होते हैं मैस के नंबर होते है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 और फिट 10 या 0 से शुरू करते हैं तो ये जो 9, 10 जो डिजिट हैं जब तक इनके बारे में अच्छे से नहीं जानेगे इसके आगे कम जानी नहीं सकते हैं 11 केसे बनता है 12 केसे बनता है 13 केसे बनता है तो जब तक ये जो सारे सागा सागरे सा सामागरे सा दो पेटन इससे जब तक स्वर्ग्यान नहीं लेंगे हम तब तक पल्टे कैसे गाप आएंगे पल्टे में तो रिदम होती है एक ले होती है ले कैसे बनेगी हमारी अब जो 30 40 नंबर का लंका है या कोई सा भी लेते हैं 30 नंबर का लंका ले लेते हैं सा गारे मा मा गारे सा रे मा गापा एक एक स्वर छोड़ करके या फिर सा सा गारे रे मा मा गापा पा ये कैसे सीखेंगे जब तक ये सा से एक एक स्वर का समवात करना नहीं सीखेंगे सा मा रे पा ये एक किसी राग का एक आरो है सा मा रे पा तो ये अलंकार भी है यह हमारा जब तक सासे मा लगाना नहीं सीखेंगे तो ये उस राग में इस सासे मा कुम कैसे लगा पाएंगे, ऐसे बहुत साई चीजे निरभर है एक दूसरे से, कि तो क्या हमने सारे सागा सामा सापा इस धंग से स्वर लगाना सीख लिया है किन-किन लोगों ने सीख लिया है बिल्कुल चलते फिर ते लगा सकते हैं बैठने के आवशक्ता नहीं है कोई रात में उठा के आप से पूछे चलो सासे धा लगाओ तो तुरंट आप लगा रहे हैं इस लेवल का एरियाज कितने लोगों का पक्का हो गया है बहुत कम लोगे 5-10% पर फिर भी अगर मैं लगवाओंगा नहीं आप साइद मिस्टेक कर देंगे पता है मुझे क्योंकि इतना जल्दी नहीं सीख पाएंगे अभी एना एक रटने वाली चीज है अभी भी वो ग्यान वो ग्यान कब होगा मैं समय लगता है मैंने पहले भी आपको कहीं बार एक्जामपल दिया है क्लास में कि हम एक छोटी सी नोकरी के लिए कितने साल पढ़ाई करते हैं कितना पेशा बरबाद करते हैं कितना समय देते हैं 18-20 साल देते हैं इन देते चोहान साब पढ़ाई के लिए और वो हर कोई करता है हर कोई वो केसा नहीं कि ये व्यक्ति करेगा ये नहीं करेगा हर व्यक्ति करता है हर व्यक्ति के हर बच्चे के परेंट्स करवाते हैं कि पढ़ाई कर लो पल्दो लिख लो उसके लिए बाहर भी जाना पड़ता है, भाथ से खाना बनाना भी पड़ता है, बहुत सारी चीज़े हैं, बहुत सारी चेलिंज पर, फिर भी ग्यारेंटी होती है क्या, कि वो नोकरी, जिसके लिए पढ़ाई कि वो मिल जाए हमें, या उस बिजनिस में हम सफल हो जाएं, तो संगीत तो उससे भी दिववी चीज़ें, लाखों में कुछ लोगों को, सेकड़ों लोगों को नसीब होती है, उसमें से भी, कुछ लोग छोड़ी देते हैं बीच में से, और वहां हम पढ़ाई कित्ता सालों करते हैं, कित्ता कित्ता घंटे रात रात बर जगते हैं, और हम दो-दो दे रहे हैं, दो-दो घंटा भी नहीं दे रहे हैं कुछ लोग तो, तो क्या expect करेंगे हम संगीज से, एक्चुरी हमें क्या है, जो व्यक्ति गाता है उसकी गाई की दिखती हैं अपने को, उस गाई की के पीछे उसकी जो मेहनत हैं वो कभी नहीं देख पाते हम लोग, वो तो उनी के कदमों पे चलेंगे, उनी के कदमों के पद चिन्नों पे चलेंगे, और मन की आदत होती है, क्या रहे ये तो कल लिया आप कुछ नया, ये प्रशन आया वहीं से हैं, ये तो कल लिया आपने, अप कुछ और नया, कुछ नया इससे भी हो सकता है क्या, जो आपके पा स्विकार कर लिजिए इस तरीके से कर लिजिए परसु नए तरीके से बता दिया साजारे रेगा गामा उस तरीके से अगले नेक्स टाइम कुछ और तरीके से एक भी तरीके से आप पक्का होई नहीं पाएगा आपका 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 आपक होता है practice होती है के बल practice रियास repeat करते हम जतनी बारלא तेज आएगा उसमें की बल आएगा उसमें गला मजबूत बने गा आपका गला क्योंकि बार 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 मंजयेगा आपका गला बरतन होता है ना परतन को गिसते न हम लोग साप करते हैं, दाग अगर बहुत घहरा है, वहीं गिसना पड़ेगा, अगर थोड़ा थोड़ा गिसेंगे, आसपस निकलेगा क्या हो, वहीं घरसन होना चाहिए, आपके गले में भी गला मंजना चाहिए, आपका मांज रहे हैं हम उसको, साध रहे मैंने पहले भी कहा है कि स्टाटिंग के पांच अलंकार उठाईए केवल, मातर पांच छोड़ दीजे बाकि सब, 43 अलंकार है ना हमारी पुस्तम के छोड़ दीजे, मातर इस्टाटिंग के पांच, उनसे बेसिक तो कुछ हो नहीं सकता, उनको उठाईए, वो भी कठिन तक इसी का रियास करिए, अलग-अलग टेम्पो में, ये तो इजी है ना, कोई देखने के जरूत नहीं पड़ेगी, क्योंकि करते हैं हम उसके शब्द स्वर याद है अपने को, उनी की प्रेक्टिस करिए, बाकि सब छोड़ दीजे, आप कहे तो मैं इसके लाब कुस लू अलंकार से हो जाएगा आपका, संगीत में क्वालिटी माइने रखते हैं, क्वांटिटी नहीं, आप लोग इतना इकट्टा कर भी लोग है तो क्या फाइदा उससे हैं, अब बताओ इतने सारे अलंकार हैं, इतने सारे रियास के पैटन हैं, किसी को भी एक को पकल दीजी, उसी को बार-बार करिए, हंडेड परसें आपको फाइदारी से आपको बताएं, सची बात तो यह कि हम मेरे खाल से सभी साधक इतने भी हैं, जेड़ दो घंटे से ज्यादा समय नहीं दे पाते हो, हमारे पास तो सबसे ज्यादा समय हैं, बागी सम तो काम कर रहे हैं, हम तो को कौछ क्राम करते हैं लेकिन फिर भी हम, जाढ़ घंटे से ज्यादा समय नहीं दे रहा है, अटारी से बता रहे हैं. इसे ज्यादा समय धर हो वह उससे ज्यादा समी, जीतना समय आप समत्र-शक भान पाईटा हो घर यह ज़िए रहा हैं उतन तो मिल रहा हैं आज आज आपने सारे भजन गाए, हमें सारे भजन अच्छी तरह से आ गएते, लेकिन आज हम पीछे के सब बोलगें, कौन सा सुर्था, क्योंकि वो इतनी एक पर फोकस करते हैं, अगले पर अगले पर चले जाते हैं, तो वो जो ठहरावाना की, स्वरग्यान जैसे हमें वो याद दिलाने के लिए ही तो मैंने रिपिट किये उनको, क्या आप ऐसे रिविजन कर सकते हैं, जल्दी आगे ना बढ़े, ऐसे इसे साब से चलाईए, ताकि हमारा पक्का होता जाए, जो हम एक बार करने तो पर भूले ना, यह मेरा, मैं तो पहले से कह रहा हूँ कि जाए जाने हैं, जो हम आपी देखने पड़े के लिए कि डिकाल के, सभी लोग इतना ही समय दे पाते हूँ, दो गंटे में कभी आप भजन दे जिए जए कभी कोई गाना बता दिया उस पर लग गए हम, तो हमारा दे एक गंटा चलती हो जाता है, जो कि दो चार बार उंग तो थोड़ा सा, मतलब वो बिच्चे ये बोडी में भी, मैं आज के यहीं दो डाई गंटा इकटा लगातार बैठ लेता हूँ, यह आपका आशिरवाद समझ देजिए कुछ भी, नहीं तो एक समय ऐसा भी आया था कि बैठाने जाता दो गंटे लगा, लेकिन जब से ये कर दो गंटा आपके साथ, पांच गंटे की सिटिंग मेरी हो रही है, बहुत अच्छी बात है, तो बस मेरा तो यह आगरे है, कुर्देव आप अच्छा समझते हैं, हम तो बिलकुल कच्छे हैं, हमें कुछ भी नहीं मालूम संगित के बारे में, आपने इतना सिखाया, उसी स हमें इतना मिला है, कि हम कुछ बजा लेते हैं, कुछ गा लेते हैं, तो बेशक आप देरे चलिए, और देरे चलिए, लेकिन उसको बतलब ऐसा हो जाए, कि हाँ, हम किसी लाइक हो, बिलकुल, यह हमारा आख है, और सही वही भी है, यही एक सही तरीका है, सब लोगों को दिख रहा है, कि कौन कहां खड़ा है, अच्छी बात है, हमें स्वयम का जज़्मेंट करना भी आना चाहिए, कि हम लोग कहां खड़े हैं, अच्छी बात है, बहुत अच्छा लगता है, जब आप खुद, अपने आपको देख करके, फिर कोई सला लेते हो, या देते हो, अच्छी बात है, वह होना चाहिए, और बता ही, क्या लगता है आप लोगों को, आप सब लोग एगरी करते हैं, च्वान साब की बातों से हैं, भारजी की बातों से हैं, खरगोस की चाल से चले हैं कि कच्छुए की चाल से हैं, खरगोस वाले कौन को ने, हाथ उठा सकते हैं, उनको मैं अलग से क्लास दूँगा, पर्सनल, बता ही, खरगोस वाले कौन को ने, अलग से इंडिविजल क्लास वन टू वन नहीं चाहिए, क्या बात हैं, क्या चीज़, एक एक करके बोलिए, क्या बोल रहा है जीज़ जीज़, हाँ हाँ उठवाते हैं, नहीं वो तो सब क्या नीचे हैं आप समझ रहे हैं, कशो वाले होंगे वो, लता जी़, क्या बोल रहा हैं, मेरी एक प्रात्ना है, कि जो हमारा रियास चलता है, एक बेंटे या तेड़ घंटे क्लास में, वो होग फड़ा स्लो करेंगे तो ठीक है, और स्लो करेंगे तो फिर वो दो घंटे तक हो जाएगा, क्यों, एक बेंटे चलता है, नहीं नहीं वो तेज टेमपो कम रखना है, ओके, ठीक है, तेमपो में इसलिए लेता हूं, क्योंकि जब टेमपो फास करते हैं न, तो चेलेंज मिलता है हमारे मन को, हमारी consciousness आती है वहाँ पर, जागरती चाहिए रियाज में, मतलब दिमाग को अब क्या होगा, इसको कैसे करेंगे, वो वाली चीज़ होना चीए, तो वो जब चेलेंज मिलेगा न, तो आपकी कमफर्ट जोन में रखेंगे अपनना, तो वो कमफर्ट जोन से भार ही नहीं आ पाएगा, चले, फिर भी हम थोड़ा सा कम करेंगे, ठीक है, जरूर कम करेंगे. जितने देर चलेंगे, उतने देर चलाईए, उतने देर गाईए, जितने बी देर चलाईए, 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 जितने बी देर आपका सुबह में दिक्कत है ना कोई बात नहीं आप वोची शाम को करें जिसकी बोलने से दिक्कत होती है ज्यादा अगर पढ़ा लिया बच्चो को या ज्यादा किसी से बात कर लिया तो भी मुझे दिक्कत होती है जब आप इसनान करें उस समय मुह में पानी रखके इसनान करें जब से आपने बोला है मैं हमेशा करते हैं अच्छी बात का ध्यान रगें गल्ले के साथ भी कोई जबरदस्ती नहीं करें जितना वो चले ना जितने देवाली 10 मिनिट अच्छे से साथ दे 10 मिट करिए बाकी उ उसको रेस्ट जिए 10-10 मिनिट के अंतराल में या जब भी आपको भैतर लगे ना दिन में तो 10-15 मिट बेढ जाईए मतलब जब आपको लगेगी गला ठीक ठाक चल रहा है उस समय उस समय रियास करिए फिर ज़रूरी नहीं कि सुबह हो शाम हो दोपह हो जो भी समय हो ठीक ह समय लगेगा क्योंकि गला जो है ना बहुत सेंसिटीव पाइट है हमारे बोडी का बहुत संभालना होता है गले को हां बोलिये विंकी जी पिर नाम बुरुजी मुझे इक चीज समझना था जैसे आप जी साप से जी स्केल से सागर रियास करवात है मतलब अलंगार के प्राक्टिस पहले मैं एसाप से कर रही थी अभी मैंने जी कर दिया है कुरुजी तो तो अच्छल मुझे सागर रियास किस पर करना चाहिए मतलब मुझे अब मैं कंथे जो रहती कभी एप करती हूं फिर कभी नीचे पा जाती हूं तो अगर हम सागर कर तो फिर तो पर मुझे मतलब करना चाहिए। म्यूं है अपनी स्कल जो आपकी स्कल है जी करेंगे बार बार चेंज क्यो कर रहे हैं। ये कभी-कभी जुरूजी क्या होता एसा कोई गाना बहुत रे या गाह तब चला जाता है तो वो एइ श्केल से करना भग मुस्किल हो जाता है तो वो मैं नीचे आजाती हूं थो फिर उससे करती हूं तो अब मुझे लग रहा है कि वह स्केल मेरे लिए थोड़ा ज्यादा अ है तो मैं अब उस पर कर रहे हूं देखो कोई कंफिज होने की ज़रूद नहीं है एक सिंपल एक तरीका फॉलो करें मैंने पहले भी कहा है आप लोग भूल जाते हैं या नोट नहीं करते हैं कौपी में जो बोलू नोट करा करें अपने स्वर्षाधना और अलंकार या पल्टो का जो भी हम रियास करते हैं रियास बात अलग है और गाना बात अलग है जब भी हम स्वर्षाधना करें मतला एक एक स्वर्षाधना करें मतला एक स्वर्षाधना करें मतला एक स्वर्षाधना करें मतला एक स्वर्षाधना करें या फिर अलंकार करें, या किसी पल्टो का रियास करें, उसको आप अपनी में स्केल में करें, जो भी आपकी स्केल है, चाहिए वो A शार पे की जी शार पे, ठीक है, सुन लिजे पहले, आपने उसमें कर लिया, उसके बाद में फिर जो भी आप गाने वाले हो ना, जो भी कि चलो कोई गाना है कि जो गातक जा रहा है, अब गातक जा रहा है ना, तो वो गाना आप अपनी में स्केल में नहीं गा सकते, आपको नीचे जाना पड़ेगा, आपकी आवाज नहीं जाती महा तक, तो गाते समें, अपनी स्केल चेंज कर लिए, गाते समें, उस थोड़े जो आप इसाप से नहीं गाँ पारे तो जिश आप से लिए जभी देल रियास किया न उसका भी पाइदा होगा यहां है ज़रूरी नहीं कि आप किसी गीत के लिए अपना स्केल हर बार चेंज करें अपने अपनी में स्केल में रोज रियास करें इसमें स्वरसाधना और अलंकार शामिल हो उसके बाद में फिर आप जो भी गाना गा रहे हो यदि वो उसी स्केल में तो अच्छी बात है अधि उस स्केल में नहीं हो तो फिर इस्केल चेंज करके उस गानेगे में घा ली जी, फिर आपको बुरा व्या गार उसमें करने का का उशकता नहीं है तो गुरू जी जैसे ए सावब ड्यास करेंगे तो इसमें भी जैसे अभि आपने वुदो उसमें पूरा मा तक जा रहा है अगर हुआ तक नहीं जा रहा तो लोवर रुक टो में तो जाएगा लोवर रुक्टो में कर लिजिए पातक, मातक चले जाएए अगर कोई लंका मातक नहीं हो रहा ना उसको छोड़ दीजिए जो नहीं लगा हुश उस ओर को छोड़ दीजिए वो तो हम और बड़ा कर सकते, पातक ले जा सकते, धातक ले जा सकते, मातक क्यों लेके गए, क्योंकि मातक थोड़ा सा comfortable होता है, सब के लिए, कुछ लोगों के लिए होता है, कुछ लोगों के लिए नहीं होता है, जिनका नहीं होता है, वो गातक करें, देखिए हर चीज है न जी गुज़े तो जहां तक अवा जा रही ना उसी स्वर्थक करें चाहिए जो भी अलंकार हो ओके और एक स्केल अपनी में रखें जिसमें रोज रियाज करना है आपको तब तो आपका गला सदेगा उस स्केल में रोज बदलेंगे जाथ पाला इसे लहे यह कुछी करके काफी दिरों से यह चीज़ हो रहा है कंफीज हो रही थी मैं लेकिन मैंने बताई है यह चीज़ कितनी बार बताई है भूल जाते है अब ब्दोग तो फिर लगा कि अच्छा तो यह इस से कर लेते हैं लेकिन जब आपको उस दिन सुना रही थी तब यह रिलाइज हुआ कि नहीं मैं कंफ्यूज हो रही हूं भटक रही हूं मतलब पहले उससे करी थी वह जादरा बैटर था अभी इससे करने के कारण वह साथ वह नहीं पाया तो उस समय यह चीज दिमांग में आई तो मैंने आज फिर से क्लियर करना चाहां अच्छी बात है अब नहीं भूलना है एक बात हमेशा ध्यान रखना है कि अपनी मेन स्केल जो है स्टेंडर स्केल उसका रोज रियाज होना चाहिए स्वर साधना अलंकार उसी में होना चाह करके फिर आप उस गाने को गाईए और फिर वापस अपनी मेन स्केल में आ जाईए ठीक है जी और कोई प्रश ने किसी का पूछो बच्चों नमीशा अब बोलो बच्चा अवाज आ रही है आ रही है बोलो करते हो इसे बीना हर्मोनियम के तो कभी कभी खुटा है फिर कभी कभी इंडेकर ता फिर किटनी बजह करते हो रियाज कब करते हो सुबह या शाम को रियाज नहीं करोगे तो केसे खुलेगा बच्चे गला केसा प्रशन है तुम्हारा अगर रियाज नहीं करोगे रिगुलर तो केसे खुलेगा और एक दिन में खुलेगा क्या और एक चीज और करें आप सब लोग पता रहूं आपको एक चीज और करें सब लोग करें जब भी रियाज करने बेठे ना morning time या साम के time जब भी आप तो गार गल ज़रूर करें थोड़ा सा कुनगुना पानी में नमक, सेंधा नमक और हल्दी डाल करें, सेंधा नमक ठीक है और चुटके पर हल्दी डाल के गाल-गाल जरू करें, उससे आपके गले में जो भी रुकावट है न बिल्कुल क्लीन हो जाएगा आपका गला, तो खरास की पॉलम काफियत तक ठ कारटिक भी है, तो वो कुछ इंफेक्शन होगा उसको भी ठीक करेंगी, तो कारगल करके जरू करिए जब भी आप रियाज करें, और नमिशा डेली रियाज करना है बच्चा, तब जाके गला खुलेगा, ऐसे कैसे, गाना अलग बात है, रियाज अलग बात है, पहले रिया उसके बाद गाना, रियाज करोगे, तब तो गाने के लिए गला त्यार होगा आपका, गाना रियाज नहीं किला जाता है, गाना तो गाने के लिए रियाज किया जाता है, इसीज़ को समझना है, हम गाने के लिए तो रियाज कर रहे हैं, रियाज नहीं करेंगे तो गाएं क सबसे आखरी में हम, कोई भी एकात क्लास ऐसी हुई, जिसमें हमने गाना पहले लिया है, राग पहले लिया और फिर सावाद में लगाया, सुरसादना लंकार बात में कि ऐसा हुआ क्या, तो पहले रियाज उसके बाद फिर गाई कि,